हेलो फ्रेंज क्या आप अभी भी बैंक एकाउंट खोलने के लिए आधार काड दे रहे हैं क्या आप बैंक आफिसर आपको बैंक एकाउंट खोलने के लिए अभी भी आधार काड मांग रहे हैं या फिर आप सिम लेने के लिए बिना आधार काड के आपको सिम नहीं दी जा र और भी ऐसी कर सकते हैं दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि कोई बैंक और आपसे आधार कार्ड मांगता है बैंक एकाउंट खोलने के लिए आपके पास नहीं है को दूसरा करता है तो आप उसको मना कर सकते हैं इसी परकार सिम लेने के लिए भी मना कर सकते हैं और नहीं मानता है तो उसके उपर कारवाही की जा सकती है चलिए देखते हैं दोस्तों वीडियो में सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबा दें कि नोटिफिकेशन के के लिए बैल आइकन का बटन दवा दें कि मैं वीरेन सुन कर सची खबर से आपको स्वागत करता हूं दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि आधार कार्ड मांगने पर एक करोड का जुर्माना हो सकता है और दस साल की जेल हो सकती है तो यह कैसे हो सकता है यह आधार कार्ड को मांगने को सुप्रीम कोट ने अवैद करार कर दिया है जिसके बाद के इंदर सरकार ने एहम फैसला लिया है दोस्तों यह आपकी पास आधार कार्ड नहीं है तो बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं आप बड़े आराम से सिम ले सकते हैं बैंक में खाता खुल सकते हैं और भी कोई काम जो पहले आधार कार्ड के बिना नहीं हो रहे थे वो अब आधार कार्ड के बिना भी हो सकते हैं पहचान और पते की प्रमार के तोर पर आधार कार्ड के लिए दवाव बनाने पर बैंक और टेलिकाम कंपनियों को एक करोड रुपे तक सरकार ने Prevention of Money Laundering Act और भारती टेलिग्राफ एक्ट में संसोधन कर इस नियम को सामिल कर दिया गया है। सुंबार को केंदरी केबिनेट ने इस संसोधन को मंजूरी दे दी है। सरकारी सूतरों का कहना है कि सुप्रेम कोड के हालिया आदेश को ध्यान में रखते हुए या फैसला लिया गया है। इस तरह से आपको अधार भी मिल गया है कि आप चाहें तो इसकी जानकरी दें या फिर ना दें। कि सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबा दें। ये नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन का बटन दबा दें। कि सब्सक्राइब का बटन दें।